चलिए करते हैं। अभी तक हमने केस क्या देखा था हमने कि अगर कोई एसेट्स मतलब स्टॉक को कन्वर्ट कर देता है। अगला पॉइंट देखिए, समझिएगा। मान लेते हैं आपका घर है, और इस घर पे आपने खरीदा था 1/4/2001 में। एक गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट आया और उन्होंने डिसाइड किया कि हम जहां पे आपका घर है इसके ऊपर से या यहां पे सेम ठीक हमें मेट्रो का कंस्ट्रक्शन काम करवाना है, यहां से मेट्रो जाएगा। जब आपने मेट्रो का आया तो मेट्रो के आने के बाद फिर आपको यहां से ये घर हटाना पड़ेगा। हटाना मतलब इन द सेंस वो जगह ही छोड़ना पड़ेगा। गवर्नमेंट ने आपको बोला कि भैया आप अपनी जमीन को छोड़ दीजिए, हम आपको पेड करेंगे पैसा, और पेड क्या करेंगे, कंपनसेशन। पेड करने वाले हम कंपनसेशन। सर कंपनसेशन पेड करेंगे, आप अपने पेपर्स ले आइए और उसको दिखा देते हैं कितने का पेड होगा। तो सर अगर मैं कंपनसेशन के पेपर की बात करूं, हम हमेशा पेपर के अंदर जो प्रॉपर्टी खरीदते हैं उसका वैल्यू क्या दिखाते हैं, कम ज्यादा। मैंने 20 लाख रुपए का घर, घर खरीदा तो मैं पेपर पे 20 लाख मेंशन नहीं करता, उसके पीछे capital gain ही कारण है। क्योंकि अगर मैंने 20 लाख मेंशन किया इसमें तो जो सेलर है वो बोलेगा भैया मुझे तो फिर capital gain देना पड़ेगा। उन्होंने बोला मैं पेपर तो नाम कर ही रहा हूं, इस पे आप 2 लाख रुपए लिख दीजिए।
और बाकी का पैसा अठारह लाख आप कैश दीजिए मुझे। तो सबसे ज़्यादा प्रॉपर्टी के अंदर कभी भी चेक के थ्रू वही ट्रांजैक्शन होता है या बैंक के थ्रू वही ट्रांजैक्शन होता है which are mention on the paper, बाकी सारा कैश होता है। गवर्नमेंट ने बोला पेपर लेके आइए, हम आपको आपका कंपनसेशन दे देते हैं। तो इन्होंने पेपर निकाला और पेपर पे मेंशन था दो लाख और इन्होंने इस टाइम पे खरीदा था पचास लाख का, और पेपर पे मेंशन कितना करवाया, या पाँच लाख कर लेते हैं क्योंकि इंडेक्सेशन भी करना होगा। अब बात ये हुई, गवर्नमेंट ने बोला कि भाई हम तेरे पेपर पे तो दो लाख रुपए, दो लाख तो नहीं देंगे तुझे, थोड़ा ज़्यादा देंगे, चिंता मत कर। और ये कहानी है एक चार दो हज़ार उन्नीस को मेट्रो जो जा रही है इसके घर के आगे से। गवर्नमेंट ने बोला हम तेरे को पेमेंट देंगे लेकिन चिंता मत कर, तुझे हम ठीक ठाक पैसे दे देंगे, यहाँ से खाली तो करना ही पड़ेगा। और गवर्नमेंट ने उस दिन डिसाइड किया फेयर मार्केट वैल्यू, उस दिन का आता पता किया और बोला चल ठीक है भाई, तेरे इस मकान की कीमत पंद्रह लाख रुपए, मकान की कीमत पंद्रह लाख रुपए। अब आप समझ सकते हो पंद्रह लाख का मतलब, लेकिन इस मकान का एक्चुअल कीमत है, एक्चुअल मतलब कैसे, हम एक्चुअल कैसे पता करते हैं, हमारे पड़ोस वाले ने जितने का बेच दिया हम भी अंदाजा लगा लेते हैं हमारा भी बिकेगा, ऐसा ही होता है ना। जैसे कि आपको कैसे पता चलता है कि मकान की कीमत ये हो गया, आज आपकी गली में किसी ने बेच दिया, आपके स्ट्रीट में बेच दिया, आपके आसपास में कोई मकान बिक गया, आपके साथ वाला मकान है पाँच करोड़ का बिक गया, आपको अंदाजा लग गया मेरा भी कितने का है। अगर उससे पहले तो और ज़्यादा अंदाजा हो गया, उससे तो पहले ही है, इसके तो ये दस लाख फालतू ही मिलेंगे। तो आस पड़ोस का अंदाजा उसने पहले से लगा रखा था, इसके मकान की कीमत थी वन सी आर, गवर्नमेंट ने क्या दिया पंद्रह लाख। अब यहाँ पे दो कंडीशन हो सकता है, या तो ये पर्सन चुपचाप पैसे ले लेगा और चला जाएगा। पहले तो हम ये देखते हैं कि चुपचाप पैसे लेके चला गया ये, तो <coughs> अगर ये चुपचाप पैसे लेके चला जाता है तो गवर्नमेंट इसको पंद्रह लाख रुपए जो है दो तरीके से पे कर सकता है, या तो किस्तों में दे, देख रहे हो गवर्नमेंट को किस्तों में देंगे वो पैसे, भाई एक लाख रुपए ले, फिर दो लाख रुपए ले, फिर तीन लाख रुपए ले, या तो वो किस्तों में देगा या लमसम दे देगा, ले भाई पंद्रह लाख रुपए खाली कर और यहां से चला जा। तो अगर वो किस्तों में देता है, या तो उसे लमसम मिलेगा या तो इंस्टॉलमेंट में मिलेगा।
अगर उसे लमसम मिलता है तो बड़ी सीधी सी बात है, capital gain कैसे निकाला जाएगा। अगर लमसम मिला तो मैं थोड़ा सा अमाउंट जो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है ना, खरीदा था, उसका मैं घटाना चाहूँगा, ताकि मैं चाहता हूँ कि मेरा पॉजिटिव आए ये, तो इसलिए इसको मैं पचास हजार कर देता हूँ। ठीक है, तो सर इसका सेल कंसिडरेशन सबसे पहले कितना होगा, सेल्स कितना माना जाएगा जितने का गवर्नमेंट ने <coughs> गवर्नमेंट ने जो पैसा दिया वो एक चार दो हजार इक्कीस में दिया, माइनस कर दे देंगे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन सर पचास हजार डिवाइडेड बाय हमें कब खरीदा था एक में, तो एक का इंडेक्सेशन सौ। अब बात आती है सर बेचा हुआ कब माना जाएगा, जिस दिन गवर्नमेंट ने आपको कंपनसेशन डिटरमाइन कर दिया है, ना कि जिस दिन आपको मिला है। तो गवर्नमेंट ने डिटरमाइन कर दिया था दो हज़ार उन्नीस में, तो उन्नीस का ही इंडेक्सेशन लेना होगा, उन्नीस बीस, दैट इज क्या होगा three zero two eighty nine है, थ्री जीरो वन है, उन्नीस बीस का, हाँ तीन नहीं उन्नीस बीस का तीन सौ सत्तर,
टू एटी नाइन
टू एटी नाइन ना, टू एटी नाइन। तो सर इसका capital gain निकाल लेंगे आप एक बार, क्या है
एक लाख चौवालीस
एक लाख, और सर इसका आ गया capital gain
एक लाख पचपन
तेरह लाख। और अब मजे की बात देखो, एक तो इसको घर से निकाल दिया, अब तेरह लाख पचपन हजार पे इससे बीस परसेंट सरकार बोलेगी अब टैक्स लाओ, भैया capital gain तो capital gain है, और इस पे जो भी मोटा मोटा बन जाएगा तेरह लाख पे लगभग दो लाख साठ हजार रुपए, दो लाख इकहत्तर हजार रुपए बन गया। तो बोलेगा वो ठीक है चला गया आपका घर, लेकिन इस पे आपको टैक्स देना पड़ेगा, अगर टैक्स नहीं दोगे तो जेल भी जाना पड़ेगा आपको। एक तो इस बेचारे को कम कंपनसेशन मिला, ऊपर से टैक्स भी देना पड़ेगा। ठीक है सर, ये कंप्यूटेशन तैयार कब होगा सर? ये होगा दो हज़ार इक्कीस और बाईस में कैलकुलेशन करेंगे, लेकिन बेस मानेंगे दो हज़ार उन्नीस को, तो देना पड़ेगा, कोई चारा नहीं है। पहले पॉइंट का अगर हमें लमसम मिलता है तो ये आंसर है। लेकिन मे बी पॉसिबल है कि आपको बोले कि अभी भैया अभी पकड़ो आप पचास हजार रुपए, अभी पकड़ो पचास हजार रुपए, बाकी के आपको चौदह लाख पचास हजार हम देंगे, बाकी के चौदह लाख पचास हजार आपको दिए जाएंगे। सवाल आया सर कब दोगे? बोला जैसे जैसे गवर्नमेंट की पॉलिसी है, जैसे जैसे होगा हम आपको देते जाएंगे, चिंता मत करिए। तो अब क्वेश्चन मार्क आता है सर इसे पैसे तो मिल गए, कितने मिले? अब capital gain कब कैलकुलेट करेगा ये? सरकार को capital gain का पैसा कब देगा? अभी देना पड़ेगा या जब सारे पैसे मिल जाएंगे? और सारा पैसा जो इसको मिला ना, अभी मिल गया, ये ये मिला हमें एक चार को, एक चार दो हजार इक्कीस में, और बाकी का बैलेंस मिला है, बैलेंस जो मिला है वो एक चार दो हजार चौबीस में मिला है। तो अब सवाल आता है सर इसका भी हमें कंप्यूटेशन तो तैयार करनी है, तो इसका कंप्यूटेशन जब तैयार करेंगे तो <coughs> कैलकुलेशन तो यही रहेगी, लेकिन किस साल सरकार को टैक्स देगा? ये 2021 में देगा या 2024 में, बताइए। तो इसको जो टैक्स देना होगा वो देना होगा 2021 में। गवर्नमेंट कहता है जिस दिन फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आपको रिसीव हो जाता है उसी दिन आपको, अब क्वेश्चन फिर रेज होता है सर पचास हजार के अकॉर्डिंग देगा या पूरे के अकॉर्डिंग? गवर्नमेंट ने बोला पूरे के अकॉर्डिंग दो। यहां पे थोड़ा सा ये लग रहा है आपको पता चल रहा होगा, तो मैं खुद मानता हूं कि ये थोड़ा सा प्रोविजन कैसा बन गया आपका, थोड़ा सा फेवर में नहीं है, थोड़ा के बहुत। अब बेचारे को दो लाख सत्तर हजार रुपए टैक्स देना है, पचास हजार तुमने दिए हैं, यानी दो लाख बीस हजार पहले कर्जा ले, मकान भी गया, लोन भी हो गया, ब्याज भी जा रहा है, कुछ मिला भी नहीं। तो बोला गया आपको उस दिन पेमेंट देना होगा जिस दिन आपकी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट आ जाएगी। सर कैलकुलेशन कैसा होगा? बिल्कुल सेम, <coughs> कोई फर्क नहीं है, कैलकुलेशन तो यही रहेगा, लेकिन टैक्स पेमेंट की बात करें तो जिस दिन फर्स्ट इंस्टॉलमेंट रिसीव हो जाता है उस दिन उसको कितना टैक्स देना होगा सर? पूरा टोटल, उसको टोटल टैक्स देना होगा। पहले बताइए यहां तक समझ में आया? यहां तक कहानी समझ में आ रही है आपको? सर ये तब थी बात जब ये चुपचाप पैसे ले लेता, शरीफ आदमी है।
अब भाई इसका मकान यहाँ से हटा रहे हैं, पंद्रह लाख दे रहे हैं, वहाँ पे जेसीबी बुलडोजर आई, लेट गया आगे, हम तो नहीं खाली करेंगे भाई, पूरे फैमिली को वहाँ लिटा दिया आगे, या तो हम मर जाएंगे या तो नहीं खाली करेंगे। तो मामला थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, यानी वहाँ पे फिर आसपास की भीड़ भी जुटेगी, फिर पुलिस वाले भी आएंगे, फिर कोर्ट भी जाएंगे। अब कोर्ट में मामला जाने के बाद फिर थोड़ा सा तरीका अलग हो जाता है। तो ऐसे सिचुएशन को बोलते हैं कि झगड़ा हो गया नॉर्मल लैंग्वेज में, और थोड़ा सा income tax के लैंग्वेज में एक बहुत अच्छा वर्ड यूज करते हैं, डिस्प्यूट। सर डिस्प्यूट हो गया, तो ऐसा लगेगा नहीं कि बहुत ज़्यादा कुछ हुआ है, डिस्प्यूट हुआ है, छोटी सी बात लग रही है, हल्का थोड़ा सा वर्ड रखा है यहाँ पे, डिस्प्यूट हो गया। जज ने बुलाया इसको कि भाई क्यों लड़ाई झगड़ा है, किस बात का डिस्प्यूट है। उसने बोला सर मेरा घर गया, हमारा बहुत पुराना घर था, ये घर चला गया और इसका मार्केट वैल्यू एक करोड़ रुपए का है और ये मुझे पंद्रह लाख में निपटा रहे हैं, तो ऐसा तो हो नहीं सकता, मुझे कायदे से मिलना चाहिए कितना, एक करोड़ रुपए। अब income tax और ये एसएससी के बीच में लड़ाई चल रही है, तो जज यहाँ पे एक ऑर्डर पास कर देगा, भैया इस प्रॉपर्टी की दोबारा से वैल्यूएशन कराओ। जज एक अपना बंदा भेजेगा जो कि एक्सपर्ट होगा वैल्यूएशन करने में, जो उस प्रॉपर्टी का, क्योंकि एक कोर्स भी होता है वैल्यूअर का, आप देखोगे तो एक कोर्स होता है जो कि हर चीज का वैल्यूएशन करता है, स्पेशल कोर्स होता है इन सभी चीजों का। तो वो जज भेजेगा कि भाई जाओ, आप एक्सपर्ट हो इन कामों में, तो जाइए उस प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन निकालिए। पहला क्वेश्चन रेज होता है कि सर इसको टैक्स कब देना होगा, लड़ाई झगड़ा हो रहा है तो क्या अभी जो किस्त मिल गया इसको टैक्स भरना होगा या नहीं भरना होगा? लड़ाई झगड़ा हो चुका है तो जज बोलेगा भैया जो पहले इसने डिसाइड कर दिया, जो पैसा ले चुके हो अकाउंट में आ गया है आपके पंद्रह लाख, उसके अकॉर्डिंग तो आप पहले टैक्स तो भर ही दीजिए, क्योंकि डिस्प्यूट का सॉल्यूशन होता है कि जिस चीज पे आप एग्री हो सामने वाला, वो चीज तो पहले जज के पास डिपॉजिट करिए। यानी इसने बोला पंद्रह लाख मिल गए, गवर्नमेंट ने बोला मैंने पंद्रह लाख दे दिए, जज ने बोले भाई पंद्रह पे तो टैक्स भर पहले तू, यानी ये वाली कहानी तो हो चुकी होगी, भरना पड़ेगा। अब डिस्प्यूट के बाद कोर्ट का फैसला आपको पता ही है, तारीख पे तारीख, हो सकता है दस साल बाद आए, हो सकता है बीस साल बाद आए। अब यहाँ दो फैसले हो सकते हैं। हो सकता है कि income tax डिपार्टमेंट जीत जाए और हो सकता है कि एसएससी जीत जाए। अगर income tax डिपार्टमेंट जीत जाता है तो पंद्रह लाख ही देगा, उससे ज्यादा। अगर income tax डिपार्टमेंट नहीं जीतता, जीतता है एसएससी, तो income tax डिपार्टमेंट को उसको पैसे देने पड़ेंगे। इसने अपना डिमांड रख दिया कि सर एक करोड़ रुपए की मेरी प्रॉपर्टी है। अब वैल्यूअर आया, वैल्यूअर ने इसका डिटेल निकाला तो इसकी एक्चुअल अस्सी लाख बनी, <coughs> अस्सी लाख का बना। अब अस्सी लाख का पेमेंट जो है वो 2030 में हुआ। 2030 के अंदर 80 लाख रुपए बना, तो 80 लाख उसे पेमेंट नहीं होगा, 15 तो पहले ले चुका है, तो बाकी पैंसठ लाख। जज एक लॉ और रूल पास करेगा कि भैया इसे बाकी के पैंसठ लाख दीजिए और प्लस इंटरेस्ट भी दीजिए। आप क्या देना होगा? प्लस जितने टाइम डिले हुआ है इंटरेस्ट देना होगा। जो भी वट एवर रेट है, वन परसेंट मिलता है, पॉइंट फाइव परसेंट मिलता है, वो उसके हिसाब से आपको ब्याज भी देना होगा। <coughs> अब सर इसको पैंसठ लाख रुपए मिल गए, कब मिला है? दो हजार, और इंटरेस्ट भी मिला है, मान लेते हैं टोटल मिला के इसको सत्तर लाख के आसपास मिल चुका है। <coughs> अब जब पैंसठ लाख मिला है 2030 में, है तो प्रॉपर्टी का पैसा, क्या इसके ऊपर capital gain लगना चाहिए नहीं लगना चाहिए? लगेगा capital gain. लेकिन जब हम पहुँच जाएँगे उस सिचुएशन में, जब हम पहुँच जाएँगे उस सिचुएशन में, यानी अब हमें 2030 में मिला है तो 2030 में अगेन हम क्या करेंगे सर? capital gain निकाल रहे हैं। कब निकाल रहे हैं पता है? 2030 में निकाल रहे हैं सर। 2030 में जब capital gain निकाल रहे हैं हम, तो सेल आ जाएगा हमारा। अब पहला क्वेश्चन आता है सर पैंसठ लाख के सत्तर लाख, क्वेश्चन मार्क है, पैंसठ लाख या कितना ले बताए, फिर पांच लाख, हाँ इंटरेस्ट भी मिला है ना। तो ये सेल देखो टोटल डिटरमाइन हुआ था कितना सर? टोटल जो गवर्नमेंट ने डिटरमाइन किया था अस्सी में से पंद्रह वो पहले ही हजम कर चुका है। अब और उसे मिले पैंसठ प्लस ब्याज, यानी टोटल सत्तर मिले। तो अब सेल में कितना माने? पैंसठ लाख, मैंने लिख दिया था पहले इसलिए बता दिया, ठीक है। सेल में कितना लिखा था? पैंसठ लाख। अब माइनस में करेंगे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, बताइए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितना आएगा?
कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितना आना चाहिए? एक करोड़ नहीं लिख दे। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या आना चाहिए sir? Cost of acquisition sir, एक घर का कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन का बेनिफिट ले चुके हो ना पहले ही, तो एक ही चीज को कितनी बार माइनस करोगे आप? बार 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 माइनस नहीं कर सकते। तो सर यहाँ पे capital gain जो आएगा पैंसठ लाख आएगा, और इस पैंसठ लाख पे इसको टैक्स देना पड़ेगा। अब बात रह गई पांच लाख का। सर ये पांच लाख रुपए जो इसको मिले हैं इंटरेस्ट, इस इंटरेस्ट पे टैक्स नहीं देगा? बिल्कुल ये टैक्स देगा। और इसको जो पैंसठ लाख रुपए मिला है ना एक्स्ट्रा, इसको बोलते हैं एनहांस कंपनसेशन। इसको बोला जाता है एनहांस कंपनसेशन, एनहांस कंपनसेशन। देखो लॉ के अंदर ना, मैं अगर सिंपल सी बात करूं ना, लॉ है आसान, लेकिन उसको अगर पहले आपको नॉर्मल बोलचाल में बता दिया जाए और फिर उस टेक्निकल वर्ड को बता दिया जाए तो ये तो पता ही था हमें। लेकिन मैं डायरेक्टली स्टार्टिंग से ही बोलूं एनहांस कंपनसेशन मिलेगा, एनहांस कंपनसेशन मिलेगा, तो फिर समझ में आए क्या मिलेगा, थोड़ा सा वो डिफिकल्ट हो जाता है। तो एनहांस कंपनसेशन तो बोला गया एनहांस कंपनसेशन पे हमें इंटरेस्ट भी मिल रहा है, जो ये इंटरेस्ट मिलेगा इसको बोला टैक्सेबल, इसको भी करेंगे, ऐसा नहीं है income tax वालों बोलते हैं कि इसको भी टैक्सेबल करेंगे क्या, अदर सोर्स में जाके। लेकिन अदर सोर्स में जाके पूरा टैक्सेबल नहीं होता, वहां फिफ्टी परसेंट का हमें रिलैक्सेशन मिल जाता है। capital gain का पार्ट नहीं है ये, ये किसका पार्ट चला जाता है हमारा, अदर सोर्स का। लेकिन जो एसएससी है वो ढीठ है, वो जज से भी लड़ गया, बोला भैया नहीं एक करोड़ ही है, आपने मेरे अस्सी बीस लाख रुपए तो और दिलवाओ। तो आपने कभी सुना है कि जज ने जो फैसला सुना दिया तो वो फैसला बदल भी सकता है? यानी आपके पास कोर्ट के बड़े सारे डिवीजन दिए हुए हैं, लेकिन income tax में ऐसा नहीं होता। income tax में डायरेक्ट आप कोर्ट में नहीं चले जाओगे, income tax के कोर्ट के भी दायरे हैं। सबसे पहले जाता है income tax ऑफिसर, आईटीओ जिसे बोलते हैं, उसके बाद जाता है income tax कमिश्नर के पास, कमिश्नर के पास जाता है आपका ट्रिब्यूनल के पास, ट्रिब्यूनल के बाद फिर जाता है आपका सीएलबी के पास, मतलब कि कम, कंपनी कह रहा हूं, आ, इसके बाद जाता है फिर आपका फाइनली कोर्ट में जाता है। कोर्ट में भी फिर आता है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आता है, स्टेट कोर्ट आता है, अलग अलग कोर्ट है, तो उस तरीके से चलता है। तो हमें, मैं लॉ तो नहीं, हम अभी वो तो नहीं पढ़ रहे कोर्ट का, तो इस हिसाब से चलता है। अगर इसने कोर्ट, बहुत सारी मूवीज में भी देखा है भैया, जज तो बोलता है हमने फैसला सुना दिया, तुम्हें मजा नहीं आ रहा तो आगे अपील कर लो, सीधी बात है। तो अब इसके पास ऑप्शन होता है कि ये आगे और इसको कंपनसेशन के लिए अप्लाई कर सकता है। जैसे ही ये कंपनसेशन के लिए अप्लाई करेगा, फिर जीत गया तो उसको 20 लाख रुपए और मिलेंगे, उस 20 लाख पे सेम कैलकुलेशन जाएगा और उस पे जो इंटरेस्ट मिलेगा उस इंटरेस्ट पे भी सेम कैलकुलेशन जाएगा। तो हमारा कॉन्सेप्ट जो है ये बेसिकली, मैंने ऊपर कॉन्सेप्ट डाला नहीं, कॉन्सेप्ट है हमारा कि <coughs> गवर्नमेंट जब आपका प्रॉपर्टी कंपल्सरी एक्वायर कर ले। सर एक बात मेरे को याद आ रहा है, मैंने कहीं और भी इस बात का डिस्कशन किया है, compulsory acquisition by the government 54, वहां पे फैक्ट्री था, यहां पे कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना। अगर यहां पे फिर आप दोबारा, चलो आपके साथ ये घटना घट गई, आपने सब कुछ करा, आपने फटाफट जो पैसे मिले एक मकान भी खरीद लिया, तो क्या आपको एग्जम्पशन मिलेगा? जी हाँ मिलेगा, 54 का मिलेगा। आपका घर गया है ना, आपने घर खरीद लिया तो क्या मिल जाएगा एग्जम्पशन? 54 का मिल जाएगा। आपने क्या करा, बॉन्ड में डाल दिया तो 54 ईसी का आपको मिल जाएगा। आपने क्या करा, अदर कोई जो स्पेसिफाइड था 54 डबल ई भी था हमारा, वहां भी करा तो आपका वहां भी मिल सकता है, और जीवी में भी आपको इसका एग्जम्पशन मिल सकता है। जहां जहां लिखा हुआ है ना कि एनी एसेट सोल्ड करो और ये ले लो, तो वहां पे आपको एग्जम्पशन मिल जाएगा 54 के अंदर। तो ये था हमारा कंपलसरी एक्विजिशन। बताइए इसमें कोई डाउट? कंपलसरी एक्विजिशन में कोई डाउट है? कोई डाउट इसमें? क्लियर है ये? आपकी किताब में आपने पढ़ना भी है। देखो मैं तो सिर्फ क्या बताता हूं इसके अंदर की बातें, वैसे हालांकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस मैंने यहां कर दिया है हिंट में। आप ये चीजें अपने किताब के अंदर पेज नंबर <coughs> 45 5 है इसका सेक्शन 45 सबसेक्शन 5। मैं सेक्शन पे ज्यादा जोर नहीं डालता क्योंकि बच्चे ना उसको फिर परेशान हो जाते हैं। वही मैं ढूंढ रहा हूं 45 5 है किधर, 4 तो मिल गया, <coughs> ये रहा capital gain by way of compulsory acquisition, page number 265। और जो मैंने चार्ट बना रखा है ऑल्दो वहां भी मेंशन किया हुआ है, आप देखिए उसमें है 10 ईयर ना, <coughs> ये पीछे से स्टार्ट है।
फोर फाइव। इसमें मैंने मेंशन किया हुआ फाइव में capital gain कंपलसरी एक्विजिशन, आपका इनिशियल कंपनसेशन और एनहांस कंपनसेशन दोनों बात करिए। इनिशियल कंपनसेशन में डेट ऑफ एक्विजिशन होगा, डेट ऑफ कंपलसरी एक्विजिशन होगा, होल्डिंग वो माना जाएगा। इसके बाद आपका यहाँ पे फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन कैसे कैलकुलेट होगा, और यहाँ पे कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट या कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में आपने क्या रख दिया, निल रख दिया है। आपका ईयर टैक्सेबिलिटी यहाँ पे लिखा हुआ है और नोट नंबर थ्री भी इसके लिए पढ़ लीजिए लीजिए कि any compensation receive interim court tribunal and authority shall be taxable the final order of the court tribunal of the authority made. तो कुछ बातें मैंने एक्स्ट्रा भी बताई है। चार्ट को मैं एक बार पूरा खत्म हो जाए ना सारा का सारा, तो मैं एक बार में चार्ट समझा दूँगा। किताब में आपको मिल, मिल जाएगा 17.13 पेज नंबर 265 पे गिरीश आहूजा की बुक है। तो यहाँ पे गिवन है वेयर कैपिटल एसेट, सारी बातें जो मैंने कहा है, एनहांस कंपनसेशन डिस्प्यूट, पूरा जाकर डेढ़ पेज में, एक सवा पेज में आपका ये इन्होंने समझाया हुआ है, जिसे आप पढ़ोगे तो बहुत इजीली समझ में आएगा। और मैं हर बच्चों को कहूँगा, जैसे मैं चीजें समझा देता हूँ, मैंने किताब इसलिए बोला कि भैया किताब लो, हर चीज शॉर्टकट पे भागोगे ना नंबर नहीं आएँगे। मैंने चार्ट एक पेज में मैंने खत्म कर दिया इसको, जो चीज मैं इतनी देर से बोल रहा हूँ चार्ट में एक पेज से, लेकिन एग्जाम में आ जाए कि explain the enhance compensation 54 subsection 5, तब आपको चार्ट नहीं बनाना। इसलिए यू हैव टू रीड, जो प्रोविजन मैं बना दूँ उसको आप ध्यान से रीड कर लीजिए। मेरे बताने के बाद जब उसको आप रीड करेंगे तो आपको पढ़ने में दिक्कत नहीं आएगा और आप चीजों को कोऑर्डिनेट कर पाओगे दिमाग से कि हाँ सर ने भी ये बोला था, इसके हिसाब से इसके हिसाब से सब चीजें लिखी है, ठीक है ऐसा है। तो एक आपको लिखने का वे भी पता चल जाएगा। चलिए। <coughs>